हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल पर home tips and ideas number पर। आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़्यादा काम के टिप्स शेयर करने वाली हूँ, जिससे आपका काम बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें बिना स्किप किए, क्योंकि कोई भी टिप्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हो सकती है। तो चलिएगा इस वीडियो वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देर के। मेरे सबसे पहले टिप है इस तरह पर्स को लेकर, जो इस तरह से पर्स होते हैं हम इसे ऐसे ही रख देते हैं, काफ़ी टाइम के लिए हम इसे यूज़ नहीं करते हैं। तो इसके बीच में क्या होता है, पड़े पड़े ना इसमें फंगस सी लग जाती है। तो इस तरह से जब पड़े रहते हैं हम इसे यूज़ नहीं करते हैं, काफ़ी टाइम बाद हम इसे यूज़ करते हैं तो इसमें फंगस ही लगी रहती है। तो इसके लिए आप क्या करें, इस तरह से कोई भी पाउडर ले लें, एक्सपायर पाउडर हो वो भी आप ले सकते हैं। तो जब भी आप इस पर्स को रखें तो इसके बीच में आप इस तरह से पाउडर को ज़रूर डाल दें। इससे क्या होगा, आपके पर्स में बिल्कुल भी फंगस वगैरह नहीं लगेगी। जब भी आप पर्स को रखें तो इस तरह से इसके बीच में पाउडर को ज़रूर डालकर रखें। तो I hope ये टिप आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी, तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो इस तरह से आप अपने पर्स को ख़राब होने से बचा सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने पर्स को सेव कर कर रख सकते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो नेक्स्ट टिप भी बहुत ही ज़्यादा कमाल की होने वाली है। ये टिप मेरी प्याज और लहसुन को लेकर है। जब भी हम रोज़ खाना बनाने के लिए प्याज और लहसुन को कट करते हैं या फिर छीलते हैं लहसुन को, इससे इनकी स्मेल हमारे हाथों से जाती ही नहीं है। हम इसे बहुत ही साबुन वगैरह या डिटॉल वगैरह से वॉश करते हैं, तब भी इसकी स्मेल हमारे हाथों में से नहीं जाती है। तो इसके लिए आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप लेकर आई हूँ, जिससे आपके हाथों की स्मेल बहुत ही अच्छी तरह से चली जाएगी। आपको क्या करना है, इस तरह से कोई भी स्टील का बर्तन ले लेना है, उसके ऊपर आपको इस तरह से अच्छी तरह से रफ करना है अपने हाथों से। तो इस तरह से आपको थोड़ा कसकर रफ करना है, इससे जो भी स्मेल होगी हाथों में बहुत ही अच्छी तरह से चले जाएगी। उसके बाद आप अपने हाथ को डिटॉल या किसी भी साबुन से वॉश कर लें, तो इस तरह से आपके हाथों की स्मेल बहुत ही आसानी से चली जाएगी। तो चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो मेरी नेक्स्ट टिप भी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। यह यह टिप मेरी पैंट की चैन को लेकर, जब भी हम पैंट को वॉश करते हैं तो क्या होता है, इस तरह से पैंट की चैन में जंग लग जाता है, जिससे पूरी पैंट ख़राब हो जाती है। इससे जब चैन ख़राब हो जाए तो पूरी पैंट ही ख़राब हो जाती है। तो इसको सिक्योर करने के लिए आप इस तरह से ट्रांसपेरेंट नेल पेंट या पैंट की चैन की मैचिंग की नेल पेंट भी ले सकते हैं। तो आप इस, इस तरह से चैन के ऊपर नेल पेंट को लगा दें। इससे क्या होगा, पानी की वजह से इसके ऊपर जंग बिल्कुल भी नहीं लगेगा और ना ही चैन हमारी ख़राब होगी। तो इस तरह से आप पूरी चैन पर नेल पेंट लगा दीजिए। यहाँ पर आप ट्रांसपेरेंट नेल पेंट भी ले सकते हैं या फिर मैचिंग की नेल पेंट ले लें। तो यहाँ पर देखिए मैंने पूरी चैन पर नेल पेंट लगा दिया, आपको भी इसी तरह से लगा देनी है। तो इस तरह से अगर आप लगा कर रखेंगे इसमें जंग बिल्कुल भी नहीं लगेगा। तो इस तरह से उसके बाद आपकी चैन बिल्कुल आसानी से बंद भी हो जाएगी और खुल भी जाएगी। I hope ये टिप आपको पसंद आई होगी। तो चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो मेरी नेक्स्ट टिप इस तरह सरसों के तेल को लेकर है। जब भी हम मार्केट से इस तरह का सरसों का तेल लेकर आते हैं, कभी कभार इन तेलों में काफ़ी ज़्यादा मिलावट होती है। तो हम इसको कैसे चेक कर सकते हैं कि इसमें मिलावट है या नहीं। आपको क्या करना है, इस तरह से कटोरी ले लेनी है। कटोरी के बीच में आपको थोड़ा सा सरसों का तेल डाल देना है। तो इस तरह से आपको थोड़ा सा तेल डाल देना है। उसके बाद में आपको क्या करना है, इस कटोरी को आपको फ्रीजर में रख देना है।
आधे घंटे के लिए आप इसको फ्रीज़र में रख दें और फ्रीज़र को ऑन कर दें। तो उसके बाद में आप इसे आधे घंटे के बाद चेक करें। अगर आपका तेल इस तरह जमा हुआ होगा तो समझ लीजिए आपका तेल प्योर नहीं है। अगर आपका तेल बिल्कुल भी जमा हुआ ना हो, इस तरह से हो, तो इस तरह आप पता कर सकते हैं कि हमारा तेल बिल्कुल प्योर है, इसमें कोई भी मिलावट नहीं है। तो इस तरह से आप अपनी लाइफ को ख़तरे से बचा सकते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट और लास्ट टिप की तरफ। तो मेरी नेक्स्ट टिप इस तरह बेलन को लेकर है। बेलन में क्या होता है, जब भी हम अब गर्मियों का सीज़न आ रहा है तो क्या होता है, हम बेलन को ऐसे ही धोकर रख देते हैं। इससे क्या होता है, बेलन काफ़ी ड्राई हो जाता है, जिसकी वजह से इसमें फंगस लग जाती है। तो जब भी आप बेलन को वॉश कर कर रखें तो उसके बाद आप इस तरह से इसमें ऑयलिंग ज़रूर करें, इससे आपका बेलन बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो इस तरह से आप अपने बेलन को अच्छी तरह से रख सकते हैं। तो आपको इनमें से सबसे ज़्यादा टिप्स कौन सी बेस्ट लगी हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। बेल आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि हर न्यू न्यू टिप्स का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचता रहे। बाय बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching video.